नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं Knowledge Buzzz और आज के वीडियो में हम बात करेंगे RRB NTPC स्टेज वन अट्ठाईस तीन दो हज़ार सोलह के शिफ्ट थ्री को आज हम देखेंगे। और यहाँ पे जितने भी gk के क्वेश्चन पूछे गए थे शिफ्ट तीन में, सभी क्वेश्चन को हम डिटेल सॉल्यूशन, डिटेल एक्सप्लेनेशन के साथ समझने की कोशिश करेंगे और बहुत अच्छे तरीके से समझने की कोशिश करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। और वीडियो शुरू करने से पहले छोटा सा रिक्वेस्ट है कि वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को प्लीज़ लाइक करके चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिएगा ताकि हमें सपोर्ट मिल सके। तो चलिए हम अपने क्वेश्चन को देखते हैं। पहले क्वेश्चन को क्वेश्चन नंबर 75 से स्टार्ट करते हैं। जीवन की मूलभूत इकाई क्या होती है, फंडामेंटल यूनिट ऑफ लाइफ क्या होती है, ये आपसे पूछा गया। तो पहला ऑप्शन आपके सामने है ऑप्शन नंबर ए सेल, दूसरा ऑप्शन दिया है अंग, तीसरा ऑप्शन दिया है टिश्यू और चौथा ऑप्शन क्या दिया हुआ है न्यूक्लियस अनाभिक। तो जल्दी से मुझे आंसर बताइएगा इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या होगा। तो फंडामेंटल यूनिट ऑफ लाइफ सभी को पता होगा कि फंडामेंटल यूनिट ऑफ लाइफ क्या होता है। जल्दी कमेंट करके मुझे बताइएगा कि फंडामेंटल यूनिट ऑफ लाइफ किसको बोलते हैं। तो बचपन में आप लोग बायोलॉजी में पढ़े होंगे ना, cell is the fundamental unit of life है। जीवन की मूलभूत इकाई क्या होती है, सेल होती है। ठीक है, तो कोशिका के बारे में हम जान लेते हैं। कोशिका के अध्ययन को क्या बोला जाता है, स्टडी ऑफ सेल बोला जाता है, cytology, C Y T O L O G Y, cytology. कोशिका शब्द का सबसे पहले प्रयोग किसने किया था, रॉबर्ट हुक ने किया था सोलह सौ पैंसठ में। कोशिका कितने प्रकार की होती है, कोशिका दो प्रकार की होती है। पहला होता है प्रोकैरियोटिक, दूसरा होता है यूकैरियोटिक। प्रत्येक जीवन की उत्पत्ति के, उत्पत्ति किससे होती है, एक कोशिका से होती है। अगर कोशिका नहीं होगी तो उससे जीवन की उत्पत्ति संभव नहीं है। कोई भी जीव क्या होता है, या तो एक कोशिका से मिलकर बना होता है या फिर मल्टी सेल से मिलकर बना होता है। ठीक है ना। अमीबा, अमीबा क्या होता है कि एक कोशिका से मिलकर बना होता है। ठीक है, तो एग्जाम्पल आपके सामने काफी है। जैसे बाह्य कोशिका मतलब कोशिका का जो लेयर होता है, एक्सटर्नल लेयर, केवल पादप जो कोशिका होता है ना उसमें केवल एक्सटर्नल लेयर, लेयर होता है, जिससे उसका कोशिका क्या होता है, ज़्यादा सिक्योर होता है। ठीक है, बट जंतु में नहीं होता है। तो ऐसा क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है। आगे देखिएगा, कोशिका सिद्धांत का प्रतिपादन, मतलब यहाँ बोला गया है कि कोशिका सेल थ्योरी सबसे पहले किसने बताया था सेल थ्योरी के बारे में, तो अठारह सौ अड़तीस अठारह सौ उनचालीस में, में स्लाइडेन और स्वान ने बताया था। सबसे बड़ी कोशिका किसकी होती है, तो शुतुरमुर्ग के अंडे की कोशिका सबसे बड़ी कोशिका होती है। ये भी क्वेश्चन बहुत बार exam में पूछे जा चुके हैं। चलिए अगले क्वेश्चन को देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 76 है। क्वेश्चन नंबर 76 में आपसे पूछा गया कि निम्न में से कौन सा न्यूनतम छिद्र युक्त है, मतलब किसमें सबसे कम छिद्र होंगे। पहला ऑप्शन है रेतीली, रेतीली मिट्टी, सैंडी सॉइल। दूसरा ऑप्शन है गाद भरी मिट्टी, तीसरा ऑप्शन है चिकनी मिट्टी और चौथा ऑप्शन है खारी मिट्टी। तो सबसे कम जो छिद्र होगा किसमें होगा? चिकनी मिट्टी में होगा, ठीक है ना। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी होगा। चलिए देखते हैं इसके बारे में हम डिटेल में जानने की कोशिश करते हैं। मिट्टी के अध्ययन को क्या कहा जाता है? पेडोलॉजी कहा जाता है, जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट है। जलोढ़ मिट्टी, जलोढ़ मिट्टी हिंदी में बोला जाता है इसको, ठीक है, जलोढ़ मिट्टी। जलोढ़ मिट्टी के दो प्रकार होते हैं, एक खादर होता है, एक बागर होता है, खादर और बांगर। लाल मिट्टी का रंग जो होता है ना, लाल मिट्टी का जो रंग होता है आयरन ऑक्साइड के उपस्थिति के कारण होता है। जैसे कि आप लोग मार्स प्लेनेट को जान सकते हो, उसको रेड प्लेनेट क्यों बोला जाता है? क्योंकि उसमें आयरन ऑक्साइड की जो उपस्थिति है बहुत ज्यादा है। उसके बाद लेटराइट मिट्टी एवं सिलिका की मात्रा सबसे अधिक होती है। लेटराइट मिट्टी में आयरन एवं सिलिका की मात्रा सबसे अधिक होती है। लेटराइट मिट्टी जो होता है वो चाय की खेती के लिए सर्वाधिक उपयुक्त मानी जाती है, ठीक है। काली मिट्टी जो होती है ना, रेगुलर मिट्टी के नाम से भी जाना जाता है, इसमें अंगूर की खेती हो, खेती होती है। तो कुछ स्टैटिक पॉइंट भी मैंने आप लोगों को बता दिया। चलिए आगे देखते हैं अगले क्वेश्चन को। 2015 में मिस यूनिवर्स किताब जीती थी, किसने जीता था? तो 2015 में मिस यूनिवर्स किताब, ये जो क्वेश्चन है ये करंट अफेयर क्वेश्चन है। तो चलिए मिस यूनिवर्स मैं बता देता हूँ कि सबसे पहला मिस यूनिवर्स का खिताब मिला था सुष्मिता सेन को और सबसे पहला मिस वर्ल्ड का खिताब मिला था रीता फारिया को, ठीक है। ये दोनों क्वेश्चन आपसे पूछे जा सकते हैं। और 2015 में किसको मिला था? 2015 में मैं सीधा आंसर बताऊंगा क्योंकि ये क्वेश्चन आ चुका है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा option number B, Pia Wurtzbach. जो भी है देख लीजिएगा। आगे देखते हैं अगले क्वेश्चन को, देखिएगा क्वेश्चन नंबर 78। क्वेश्चन नंबर कौन सा देख रहे हैं? 78। चाणक्य का दूसरा नाम क्या था? चाणक्य का अन्य नाम क्या था ये आपसे पूछा। Devavarman, option number A, Vishnugupta, Ramagupta और ब्रिजेश्वर। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या हो जाएगा? विष्णुगुप्त। चाणक्य चंद्रगुप्त मौर्य का सेनापति था। चंद्रगुप्त गुप्त मौर्य ने 345 ईसा पूर्व में मौर्य समाज की स्थापना की थी। चंद्रगुप्त मौर्य का उत्तराधिकारी कौन था? बिंदुसार था। और बिंदुसार का उत्तराधिकारी कौन था? सम्राट अशोक था, जो कि मौर्य साम्राज्य में सबसे ज्यादा प्रभावी शासक साबित हुआ था, ठीक है। चाणक्य, मौर्य वंश की स्थापना के लिए चाणक्य ने एक बहुत ही महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी चंद्रगुप्त मौर्य के साथ। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। इन्होंने ही जो इकोनॉमिक्स होता है, मतलब जो अर्थशास्त्र होता है, विष्णुगुप्त चाणक्य ने, कौटिल्य ने ही लिखी थी। तीनों नाम इन्हीं के होते हैं, ठीक है ना। तो ये सब क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है। मेगास्थनीज द्वारा लिखी गई पुस्तक क्या थी? इंडिका थी। ये भी पूछा जा सकता है। ये चंद्रगुप्त मौर्य में एक दरबारी कवि था, ठीक है। तो जितने भी स्टैटिक पॉइंट बन सकते थे मैंने बता दिया। चलिए आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर 79।
ब्रह्म समाज के संस्थापक कौन थे? बहुत ही आसान क्वेश्चन है, बहुत ज्यादा बार पूछा गया है। ब्रह्म समाज के संस्थापक राजा राम मोहन रॉय, दयानंद सरस्वती, महात्मा गांधी या लोकमान्य तिलक। कमेंट कीजिए और बताइए ब्रह्म समाज के संस्थापक कौन थे। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा option number A, Raja Ram Mohan Roy. Brahmo Samaj के संस्थापक राजा राम मोहन रॉय 1828 ईस्वी में ब्रह्म समाज की स्थापना इन्होंने की थी। राजा राम मोहन रॉय ने 1815 ईस्वी में आत्मीय समाज की भी स्थापना की थी और आदि ब्रह्म समाज की स्थापना 1866 में देवेंद्र नाथ ठाकुर ने की थी। ब्रह्म समाज की स्थापना श्री रमालू नायडू ने की थी। प्रार्थना समाज की स्थापना आत्माराम पांडुरंग रानाडे एवं देव बर्मन ठाकुर ने केशव चंद्र के सहयोग से अठारह सौ सड़सठ में की थी। उसके बाद अगर आप देखेंगे सत्य शोधक समाज के संस्थापक ज्योति ज्योतिराव गोविंद फुले थे। आर्य समाज के संस्थापक दयानंद सरस्वती और हरिजन समाज के संस्थापक कौन थे? महात्मा गांधी। तो ये सब क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है exam में। चलिए आगे देखते हैं अगले क्वेश्चन को, क्वेश्चन नंबर 80 को देखते हैं। निम्न में से कौन सी नदी पश्चिमी घाटी से निकलती है? घाघर, कृष्णा, दामोदर और सोन। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या हो जाएगा देखिएगा। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या हो जाएगा? कृष्णा नदी। कृष्णा घाटी, कृष्णा नदी कहाँ से निकलती है? पश्चिमी घाटी से निकलती है। कृष्णा नदी की सहायक नदी कौन है? भीमा, तुंगभद्रा, मूसी, आरावती और कोयना, पंचगंगा, घटप्रभा आदि है कृष्णा नदी की सहायक नदी। और कहाँ से निकलती है? मैंने शुरुआत में ही बताया, पश्चिमी घाटी की पहाड़ियों से निकलती है। कृष्णा नदी की कुल लंबाई 1401, 1401 किलोमीटर है। ठीक है। दामोदर नदी का उद्गम स्थल झारखंड के छोटा नागपुर के पठार से होता है। सोन नदी अमरकंटक की पहाड़ियों से निकलती है, इसकी लंबाई 780 किलोमीटर है और तथा तथा पटना के समीप गंगा में जाके मिलती है सोम नदी। ठीक है, तो ये सब क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है। आगे देखते हैं अगले क्वेश्चन को। अगले क्वेश्चन को देखते हैं क्वेश्चन नंबर इक्यासी, सुभाष चंद्र के पिता का नाम क्या था? तो सत्येंद्र नाथ बोस, बोस, जानकीनाथ बोस, एस एन बोस या फिर जगदीश चंद्र बोस। तो सही आंसर क्या हो जाएगा? Option number B, Janakinath Bose. ठीक है, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो गया ये। अब आगे देखिएगा, आगे देखिएगा यहाँ पे सुभाष चंद्र के पिता, मैं बता दूं यहाँ पे कि प्लेटफॉर्म बुक को अगर आप लोग फॉलो करते होंगे तो उसके जो सॉल्यूशन है उसको ध्यान से आप लोगों को देखना चाहिए, क्योंकि यहाँ पे क्वेश्चन नंबर 81 के सॉल्यूशन में क्या लिखा हुआ देखिएगा। सुभाष चंद्र के पिता जानकी नाथ बोस थे और इनका जन्म उड़ीसा कटक में हुआ था। ठीक है, सुभाष चंद्र के बारे में बताया गया उड़ीसा कटक में हुआ था। इनके द्वारा 1943 में आजाद हिंद फौज, ये देखिए गलत लिखा हुआ है, उन्होंने फॉरवर्ड ब्लॉक की स्थापना की थी, आजाद हिंद फौज की स्थापना उन्होंने नहीं की थी। ठीक है ना, चलिए आजाद हिंद फौज की स्थापना उन्होंने की, नहीं की थी, फॉरवर्ड ब्लॉक की स्थापना सुभाष चंद्र बोस ने की थी। और अगर हम माने उनकी जो डेथ थी वो एक प्लेन दुर्घटना में हुई थी अठारह सौ उन्नीस में, ठीक है, जिसका आज तक साक्ष्य मिला नहीं है कि सच में वो उनका डेथ हुआ था या कुछ और था। चलिए आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर 82। क्वेश्चन नंबर 82 में क्या लिखा हुआ है, निम्न में से मुक्केबाजी के लिए द्रोणा पुरस्कार किसने प्राप्त किया? तो गुरुचरण सिंह ने, बलवंत सिंह ने, राजेंद्र सिंह ने या संजीव कुमार सिंह ने? तो सही आंसर मुझे बताइएगा, क्वेश्चन नंबर 82 का सही आंसर क्या होगा? Option number A Gurucharan Singh हो जाएगा। मुक्केबाजी के लिए द्रोणाचार्य पुरस्कार गुरुचरण सिंह को मिला, इन्होंने 2014-15 के लिए मिला। द्रोणाचार्य पुरस्कार उन्नीस सौ पचासी में खेल प्रशिक्षण क्षेत्र में दिया जाता है, ठीक है, ये सब इंपॉर्टेंट हो गया। आगे देखिएगा, इस पुरस्कार के तहत पांच लाख रुपए का प्रदान है, मतलब पांच लाख आपको दिया जाएगा। वर्ष 2016 में छह लोगों को द्रोणाचार्य अवार्ड से सम्मानित किया गया, जो कि अब इंपॉर्टेंट नहीं है। वर्ष 2016 में विजेता का भी नाम लिखा हुआ है, तो ये एक इंपॉर्टेंट नहीं है, इसलिए मैं स्किप करता हूं। करंट अफेयर का क्वेश्चन है। निम्न में से कौन सा उत्कृष्ट नोबेल पुरस्कार होता है? तो उत्कृष्ट नोबेल पुरस्कार क्या होता है आप लोग कमेंट करके बताइएगा। लोहा, चांदी, कांस्य मतलब ब्रॉन्ज या एल्युमिनियम। जल्दी से कमेंट कीजिए और बताइए इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या होगा। देखिए सही आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा चांदी। चांदी क्या है, एक नोबल, नोबल धातु है, उत्कृष्ट धातु है, ठीक है ना। चांदी कैसा धातु है, नोबल धातु है। गोल्डन, प्लेटिनियम, सिल्वर, मरकरी उत्कृष्ट धातु है। सबसे भारी धातु कौन होती है, ओस्मियम होती है। और प्लेटिनियम क्या होती है, सबसे कठोर एवं सबसे हल्की धातु होती है। तो सबसे कठोर धातु होती है, सबसे कठोर होती है, हल्की नहीं। सीसा की उष्मीय एवं विद्युत चालकता सबसे कम होती है। तो ये कुछ स्टैटिक पॉइंट था इस क्वेश्चन से रिलेटेड, ठीक है। मुझे लगता है कि आप लोगों को समझ में आ गया होगा। चलिए अगले क्वेश्चन को अब हम देखते हैं। क्वेश्चन नंबर चौरासी, निम्न में से 2015 में सर्वश्रेष्ठ एनिमेटेड फीचर फिल्म के लिए ऑस्कर अवार्ड किसको मिला था? तो इस क्वेश्चन को मैं स्किप करता हूं क्योंकि ये क्वेश्चन करंट अफेयर क्वेश्चन है और इस क्वेश्चन का बट मैं आंसर आप लोगों को बता देता हूं। सही आंसर क्या हो जाएगा, बिग हीरो को मिला था, option number B big hero. चलिए आगे देखते हैं। प्रसिद्ध यात्री जहाज टाइटेनिक किस देश का था? तो आप लोग सभी को पता है, यूएसए होगा, चीन होगा, ग्रेट ब्रिटेन होगा या फिर फ्रांस होगा। तो क्वेश्चन नंबर पचासी का सही आंसर हो जाएगा 1912 में ब्रिटेन, सॉरी 1912 में द ग्रेट ब्रिटेन का ये टाइटेनिक जहाज था, ठीक है, जो कि 1914 अप्रैल 1912 को हिमशिला से टकरा कर डूब गया। मैरी, ठीक है, तो ये इंपॉर्टेंट पॉइंट हो गया। आगे देखते हैं।
आगे देखिएगा, मारियाना ट्रेंच, मारियाना ट्रेंच किस महासागर में है? अटलांटिक महासागर, प्रशांत महासागर, हिंद महासागर या फिर दक्षिण महासागर। मैं बता दूं हिंद महासागर के चलते ही हम लोग को हिंदुस्तान बोला जाता है। भारत का जो नाम आया ना हिंद महासागर के कारण आया। तो क्वेश्चन नंबर थर्टी एटी सिक्स का सही आंसर देखिएगा, इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या हो जाएगा? अटलांटिक, मतलब सॉरी यहाँ पे सही आंसर क्या हो जाएगा? मैरियाना ट्रेंच जो है ना वो प्रशांत महासागर में, इंग्लिश में आप इसको क्या बोलेंगे? पैसिफिक ओशियन, ठीक है। आप देखिएगा, अब देखिएगा, अब यहाँ पे इसके सॉल्यूशन को देखते हैं। मैरियाना ट्रेंच प्रशांत महासागर में स्थित है। मैरियाना गर्त की कुल लंबाई गहराई सॉरी गहराई ग्यारह हजार दो बाईस बाईस मीटर है, ग्यारह हजार बाईस, मैं यहाँ लिख देता हूँ ग्यारह हजार बाईस मीटर ये गहरा है। प्रियो प्रो यहाँ देखिएगा, आगे हम देखते हैं सुंडा गर्त, सुंडा गर्त हिंद महासागर में स्थित है। यूरेशियन बेसिन अंटार्कटिक महासागर में स्थित है, ठीक है। तो ये सब कुछ स्टैटिक पॉइंट हो गया। चलिए आगे देखिएगा अगले क्वेश्चन को। क्वेश्चन नंबर कौन सा देख रहे हैं? 87 देख रहे हैं। मानव शरीर में सबसे छोटी हड्डी क्या होती है? टीबिया होती है, ट्रेपिज में ट्रेपिजियम होती है, या फिर स्टेपिज होती है, या फिर जांघ की हड्डी होती है। फीमर तो सबसे लार्जर है हड्डी होती है। आपसे सबसे छोटा पूछा गया तो सबसे छोटा क्या हो जाएगा? स्टेपिज हो जाएगा, जो कि कान में पाई जाती है। मानव शरीर में स्टेपिज जो होती है सबसे छोटी हड्डी होती है। हड्डी हड्डियां कंकर ईंट जैसे मजबूत और ग्रेनाइट जैसे कठोर होती है। हड्डियों का अध्ययन, हड्डियों के अध्ययन को क्या कहा जाता है? ऑस्टियोलॉजी कहलाता है। ऑस्टियोलॉजी कहा जाता है हड्डियों के अध्ययन को। कैल्शियम या विटामिन, कैल्शियम या विटामिन के साथ हड्डियों तथा दांतों को दृढ़ता प्रदान करता है। मानव के शरीर में कुल हड्डी की संख्या 206 है। बाल अवस्था में कुल हड्डी की संख्या 208 है। और टीबिया नामक हड्डी पाई जाती है शरीर, टीबिया नामक हड्डी पाई जाती है। शरीर की सबसे बड़ी हड्डी फीमर होती है, जो जांघ की हड्डी होती है। तो ये सब क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है exam में, ठीक है। आगे देखिएगा, पीछे की ओर उड़ने वाला एकमात्र पक्षी हमेशा पूछा जाता है इस क्वेश्चन को, और इस क्वेश्चन का आंसर आप लोग सभी को पता होगा। कीवी है, बाज है, हम, हमिंग बर्ड है, या फिर अल्बा, अल्बाट्रोस है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर सभी को पता ही होगा, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, हमिंग बर्ड। अब देखिएगा इससे रिलेटेड कुछ और भी पॉइंट को जानते हैं। इसकी जो अंडा होता है ना हमिंग बर्ड, बर्ड का सबसे छोटा अंडा होता है और सबसे छोटा पक्षी भी होता है ये, ठीक है। अब देखिए किसी कीवी जो है न्यूजीलैंड का राष्ट्रीय पक्षी कहलाता है, ठीक है। नकल करने में कुशल पक्षी लायर बर्ड ऑस्ट्रेलिया में पाई जाती है। अफ्रीका के कालाहारी मरुस्थलीय शुतुरमुर्ग शुतुरमुर्ग नामक पक्षी मिलती है। और कैडोर कैडोर पक्षी संसार का सबसे बड़ा शिकारी पक्षी है और जो दक्षिण अमेरिका में पाया जाता है। शुतुरमुर्ग विश्व का सबसे बड़ा पक्षी है और हमिंग बर्ड जो है ना सबसे छोटा पक्षी है, उल्टा भी उड़ता है और सबसे छोटा अंडा भी होता है इसका, और सबसे छोटा पक्षी भी है, मैंने बता दिया था। अगले क्वेश्चन को देखते हैं, देखिएगा अगले क्वेश्चन को। क्वेश्चन नंबर अभी कौन सा देखेंगे हम लोग, क्वेश्चन नंबर देखेंगे 89। अब देखिएगा क्वेश्चन नंबर 89 में क्या पूछा गया है यहाँ पे, देखिए ऑक्टोपस के खून का रंग कैसा होता है, लाल होता है, नीला होता है, गुलाबी होता है या काला होता है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या हो जाएगा, ऑक्टोपस के खून का रंग क्या होता है, नीला होता है, मतलब ब्लू होता है। ये आप लोग को याद रहना चाहिए। क्वेश्चन नंबर 90 देखिए, क्वेश्चन नंबर 90 क्या है, ऑस्ट्रेलिया का सबसे अधिक घनी आबादी वाला शहर कौन सा है, कैनबरा हो जाएगा, सिडनी हो जाएगा, मेलबर्न हो जाएगा या पर्थ हो जाएगा। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, सिडनी हो जाएगा। ऑस्ट्रेलिया का सबसे घनी आबादी वाला शहर कौन सा हो जाएगा, सिडनी हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। अब देखिएगा मैंने पिछले क्वेश्चन का आंसर आप लोगों को बताया नहीं, केवल बता दिया कि ऑप्टोकस, ऑप्टोकस, सॉरी, ऑक्टोपस के खून का रंग क्या होता है, नीला होता है। तो उससे रिलेटेड कुछ और पॉइंट भी जान लेते हैं हम लोग। तो सबसे पहले देखिएगा कि ऑक्टोपस है, ऑक्टोपस का प्रचलित नाम क्या है, श्रिंग, श्रिंगमीन है, श्रिंगमीन, ठीक है ना। इसके शरीर में तीन भागों में विभक्त हो जाता है, इसका शरीर होता है तीन पार्ट में विभक्त हो जाता है, सिर, अतरांग और जो पीछे का जो हिस्सा होता है वो। इसमें श्वसन गिल्स या टिनिडिया द्वारा होता है, इसका उत्सर्जन विकृतों द्वारा होता है। तो ये कुछ स्टैटिक पॉइंट है, विकृत के द्वारा होता है इसका उत्सर्जन। अब देखिएगा अगला क्वेश्चन जो है, ऑस्ट्रेलिया की सबसे घनी आबादी की आबादी क्या मैंने बताया कहाँ पे है, सिडनी में, ठीक है। ऑस्ट्रेलिया की राजधानी क्या है, कैनबरा है, जो कि पता है। पार्थ स्वान नदी के किनारे बसा हुआ है ऑस्ट्रेलिया शहर, और मैंने बता दिया। और जो सिडनी है ना वो डार्लिंग नदी के किनारे बसा हुआ है। तो ये सब क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है। आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर 91। क्वेश्चन नंबर 91 में क्या पूछा गया, ध्यान दीजिएगा। भारतीय विज्ञान संस्था कहाँ स्थित है, कानपुर में, बेंगलुरु में, मुंबई में या चेन्नई में? तो बताइएगा आप लोग कमेंट करके कि भारतीय विज्ञान संस्था कहाँ स्थित है। तो सही आंसर क्या हो जाएगा कमेंट करके बताइएगा। तो सही आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी, मतलब बेंगलुरु में। बेंगलुरु को क्या बोलते हैं, सिलिकॉन वैली ऑफ इंडिया बोला जाता है बेंगलुरु को, क्योंकि यहाँ IT का बहुत अच्छा मार्केट है बेंगलुरु में, ठीक है ना।
रमन अनुसंधान संस्था कहाँ पे? बेंगलोर में। भारतीय खगोल संस्था कहाँ पे? बेंगलोर में। भारतीय दलहन शोध संस्था संस्था कहाँ है? कानपुर में। भारतीय चीनी तकनीकें कानपुर में है। भारतीय भू चुंबकीय संस्था कहाँ पे? मुंबई में। केंद्रीय चमड़ा अनुसंधान कहाँ पे? चेन्नई में। ठीक है, तो ये सब क्वेश्चन आपसे पूछे जा सकते हैं exam में, सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। चलिए आगे देखते हैं अगले क्वेश्चन को। अगले क्वेश्चन में आपसे क्या पूछा गया? क्वेश्चन नंबर 92 देखिएगा। क्वेश्चन नंबर 92, क्वेश्चन नंबर 92 में आपसे क्या पूछा गया? क्वेश्चन नंबर 92 में आपसे पूछा गया, यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, क्वेश्चन नंबर 92 में आपसे पूछा गया कि निम्न में से कौन सा खेल में से ओलंपिक को हटा दिया गया? निम्न में से कौन सा खेल ओलंपिक से हटा दिया गया? वॉलीबॉल, वॉलीबॉल, कर्लिंग, बेसबॉल या बास्केटबॉल। तो बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन था उस समय का 2016 का। तो इस क्वेश्चन का मैं डायरेक्ट आप लोग को आंसर बताना चाहूंगा कि इस बार के कॉमनवेल्थ में क्रिकेट को शामिल किया गया, महिलाओं की क्रिकेट को, बट 2016 में कौन से गेम को हटाया गया था? तो ऑप्शन नंबर सी बेसबॉल को निकाल दिया गया था। अब आपसे पूछा जा सकता है कुछ स्टैटिक क्वेश्चन इससे, तो बेसबॉल का ओलंपिक खेल से हटा दिया गया था। आधुनिक ओलंपिक खेल की शुरुआत अठारह सौ छियानवे में एथेंस में हुआ था और ओलंपिक की देखरेख अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति करती है, जिसकी स्थापना अठारह सौ चौरानवे में हुई थी। इसका मुख्यालय कहाँ पे है? स्विट्जरलैंड में है। वर्ष 2016 में Olympic Rio de Janeiro, Rio de Janeiro में हुआ था, जो कि ब्राजील में है, और वर्ष 2020 में ओलंपिक की मेजबानी टोक्यो जापान करेगा। तो ये सब क्वेश्चन इंपॉर्टेंट हो गया यहाँ पे। चलिए आगे देखते हैं। कंप्यूटर के संदर्भ में लैन का मतलब क्या होता है? तो कंप्यूटर के संदर्भ में लैन का मतलब क्या होता है? लैन का मतलब क्या होता है? कंप्यूटर के संदर्भ में लैन का मतलब क्या होता है? तो लैन मतलब क्या होता है? लोकल एरिया नेटवर्क होता है, जो कि सभी को पता है, है ना। आगे देखिएगा, मैन का मतलब क्या होता है? मेट्रोपॉलिटन एरिया नेटवर्क होता है। मैन का, वैन का मतलब क्या होता है? वाइड एरिया नेटवर्क होता है। उसके बाद वी एस एल आई का मतलब क्या होता है? Very very large scale integration होता है। वी डी यू का मतलब क्या होता है? विजुअल डिस्प्ले यूनिट होता है। तो ये सब क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है। N I C N E T का मतलब क्या होता है? नेशनल इंफॉर्मेशन सेंटर नेटवर्क होता है इसका फुल फॉर्म। ठीक है, तो ये सब क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है। जो भी स्टैटिक क्वेश्चन बन सकते थे मैंने बता दिया। चलिए क्वेश्चन नंबर चौरानवे देखते हैं। वर्तमान में हमारे द्वारा उपयोग किए जाने वाले रासायनिक प्रतीकों की प्रतीकों की उपयोग विधि किसने तैयार की है? Louis Pasteur, Robert Boyle, Berzelius या जॉन डाल्टन? सही आंसर मुझे आप लोग बताइएगा क्वेश्चन नंबर चौरानवे का। क्वेश्चन नंबर चौरानवे का सही आंसर हो जाएगा option number B, Robert Boyle. अब देखिए, प्रतीकों की उपयोग विधि बिलियस ने तैयार की थी। जॉन डाल्टन ने परमाणु की खोज 1818 में की थी। लुइस पास्चर ने रेबीज के टीके की खोज और दूध के पश्चीकरण पाश्चुराइजेशन की खोज की थी और विषाणु की खोज इवान इवान विस्की ने की थी, ठीक है। और वर्तमान में हम जो हमारे द्वारा उपयोग किए जाने वाले रासायनिक प्रतीकों की प्रतीकों की उपयोग विधि बर्जीलियस ने तैयार की थी। तो आपसे पूछा गया था सही आंसर क्या हो जाएगा, मैंने से शायद गलत बता दिया, सही आंसर क्या हो जाएगा, बर्जीलियस हो जाएगा इस क्वेश्चन का सही आंसर। चलिए आगे देखते हैं अगले क्वेश्चन को, क्वेश्चन नंबर पंचानवे, पृथ्वी का जल चक्र किसके द्वारा तैयार किया जाता है? हवा के द्वारा, चंद्रमा के द्वारा, सूर्य के द्वारा या पृथ्वी के द्वारा? तो सभी को आंसर पता होगा कि इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या हो जाएगा। जो जल चक्र होता है, बरसात होता है, फिर से बरसात होता है, तो पानी बाष्प होके उड़ जाता है ना, तो उसके कारण बरसात होता है। तो ये आप लोगों को पता होगा जल चक्र क्या होता है, ठीक है। तो ये सूरज के द्वारा द्वारा मेंटेन किया जाता है। पृथ्वी का जल चक्र सूर्य के द्वारा संचालित होता है। पृथ्वी अपने अक्ष पर साढ़े तेईस डिग्री झुकी हुई है। पृथ्वी को सूर्य की परिक्रमा करने में तीन सौ पैंसठ दिन पांच घंटे अड़तालीस दिन का अड़तालीस मिनट छियालीस सेकंड का समय लगता है। पृथ्वी का ऋतु परिवर्तन उसकी अक्ष के झुकाव के कारण होता है। तो ये सब क्वेश्चन आपसे पूछे जा सकते हैं। चलिए आगे देखिएगा अगला क्वेश्चन, ओएनजीसी का मुख्यालय कहाँ पे है? डिब्रूगढ़ में है, कांडला में, विशाखापट्टनम में, देहरादून में। सही आंसर मुझे बताइएगा। क्वेश्चन नंबर 96 का सही आंसर, ओएनजी का ओएनजीसी का मुख्यालय कहाँ पे है? तो इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या हो जाएगा? क्वेश्चन नंबर पंचानवे का, क्वेश्चन नंबर पंचानवे नहीं, क्वेश्चन नंबर छियानवे का भी देख रहे हैं ना। ओएनजीसी का मुख्यालय कहाँ पे है? देहरादून में है। देहरादून मतलब ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा ओएनजीसी का मुख्यालय। भेल का बी एच ई एल भेल का मुख्यालय नई दिल्ली में है। आईओसी का मुख्यालय नई दिल्ली में है। सीआईएल का मुख्यालय कलकत्ता में है और ओआईएल का मुख्यालय कहाँ पे है? डू, डूली डूली याजन में, ठीक है। रॉबर्ट गॉलब्रेथ के को बेहतर तरीके से किस नाम से जाना जाता है? तो इस क्वेश्चन का सही आंसर आप लोग मुझे बताइएगा। ऑप्शन है अगाथा क्रिस्टी, दूसरा ऑप्शन है सिडनी सेल्डन, तीसरा ऑप्शन है एनिड ब्लाइटोन, चौथा ऑप्शन है जेके रॉलिंग। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। इस क्वेश्चन का सही आंसर ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, जेके रॉलिंग, ठीक है ना। इनका जो एक और नाम है रॉबर्ट गॉलब्रेथ। अब इनके बारे में कुछ जान लेते हैं हम लोग, ठीक है। तो यहाँ ज्यादा कुछ दिया नहीं है, एक ही लाइन दिया हुआ है। चलिए क्वेश्चन नंबर अभी कौन सा देखा हमने? संतानवे देखा। आगे देखते हैं। थॉमस कप किस खेल से जुड़ा हुआ है? टेनिस से, बैडमिंटन से, टेबल टेनिस से या फिर हॉकी से? क्वेश्चन नंबर अंठानवे का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। ऑप्शन नंबर बी मतलब बैडमिंटन। थॉमस कप किससे जुड़ा हुआ है? बैडमिंटन से जुड़ा हुआ है। बैडमिंटन से जुड़ा हुआ कप कौन कौन सा है? नारंग चड्ढा कप, अमृत दीवान कप। आधुनिक बैडमिंटन का विकास कहाँ हुआ था? इंग्लैंड में। तो ये सब क्वेश्चन पूछा जाता है कि कौन सा खेल का कहाँ विकास हुआ था, तो आप लोग इसको देख लीजिएगा या फिर मैं करवा दूंगा किसी वीडियो में। इसका सर्वोच्च संस्था, इसका सर्वोच्च संस्था इंटरनेशनल बैडमिंटन फेडरेशन है। Badminton cup Begum Rasool trophy hockey से संबंधित है। Benton, Benton cup, Benton cup Begum Rasool trophy hockey से संबंधित है, ठीक है। आगे बर्ना बेलिक कप जो है टेबल टेनिस से संबंधित है। तो ये सब क्वेश्चन भी आपसे पूछा जा सकता है। आगे देखिएगा क्वेश्चन नंबर, आगे देखिएगा आप क्वेश्चन नंबर 99, सूर्य की ऊर्जा किस माध्यम से उत्पन्न होती है? Nuclear fusion, solar power, thermal power और ग्रेविटेशनल एनर्जी। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, न्यूक्लियर फ्यूजन के कारण। ध्यान दीजिएगा fusion, F U, F U S I O N, fusion, ठीक है ना। अब यहाँ देखिएगा सूर्य का जो परमाणु संलयन के द्वारा ऊर्जा उत्पन्न होती है सूर्य में, और सूर्य सौरमंडल का प्रधान होता है। सूर्य का उम्र जो होता है 5 मिलियन वर्ष होता है। सूर्य द्वारा ऊर्जा देते रहने का समय होता है टेन टू द पावर ग्यारह वर्ष होता है, और सूर्य का व्यास होता है तेरह लाख बानवे हजार किलोमीटर होता है। तो ये सब क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है। चलिए आगे देखिएगा, निम्न में से कौन सा शहर वास्तुकला की दृष्टि से नियोजित है? दिल्ली, बेंगलुरु, मुंबई और चंडीगढ़। तो सबसे इसका सही आंसर आप लोग सभी को पता होगा, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा चंडीगढ़। चंडीगढ़ जो है ना पंजाब और हरियाणा दोनों की राजधानी कहलाती है चंडीगढ़। ध्यान दीजिएगा, पंजाब हरियाणा दोनों की राजधानी चंडीगढ़ ही, चंडीगढ़ कहलाती है। और वास्तुकला की दृष्टि से और शिल्पकाल की, की शिल्प सॉरी वास्तुकला की दृष्टि से सबसे अच्छा शहर माना जाता है चंडीगढ़ को। चंडीगढ़ शहर के शिल्पकार ली कार, कार्बूजियर है थे, ठीक है। तो ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है। चलिए अगले क्वेश्चन को देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 101, सबसे बड़ा स्तनपायी कौन सा है? अफ्रीकी हाथी, नर दरियाई घोड़ा और ब्लू व्हेल, उसके बाद है नर हैम हैमर हेड शार्क। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या हो जाएगा? ब्लू व्हेल हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, ठीक है। अब इससे रिलेटेड कुछ स्टैटिक पॉइंट जानते हैं। स्तनधारी वर्ग में सबसे अधिक तापमान बकरी का होता है, कितना होता है? 39 डिग्री सेल्सियस होता है, ठीक है। तो ये आपसे पूछा जा सकता है। डक बिल्ड, डक बिल्ड प्लेप्टिपस एकमात्र वैसे विषैली क्या है? स्तनधारी है, ठीक है। तो ये भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है। उसके बाद क्या है क्वेश्चन नंबर 102, शब्द विश्वस विश्व विश्व इक्विनॉक्स है, इक्विनॉक्स है किससे संदर्भित है, मतलब क्या होता है? पहला क्वेश्चन आपसे पूछा गया है कि एक समान आकार होता है, दिन और रात एक समान अवधि के होते हैं, गर्मी और सर्दी एक समान अवधि के होते हैं, या फिर मौसम एक समान अवधि के होते हैं। तो 102 का सबसे सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, दिन और रात एक समान अवधि के होते हैं, ठीक है। तो ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है, इक्विनॉक्स ये ध्रुवों पे होता है शायद, ठीक है ना। तो ये भी क्वेश्चन आपसे पूछा जाएगा।
चलिए आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर 103 इकोसिस्टम की संकल्पना किसको किसने परिभाषित किया था? ठीक है, तो सही आंसर आप लोग बताइएगा। Arthur Rosley, Alvin Hutchinson, Random Lindman, Charles Elton. तो इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या हो जाएगा आप लोग कमेंट करके बताइएगा। तो यहाँ पे हो जाएगा, और यहाँ मैंने बता दिया था सही आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। ठीक है, इसके बारे में ज़्यादा कुछ बताया नहीं गया है तो इसलिए इस क्वेश्चन को अभी फिलहाल स्किप करते हैं और अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अब देखिए, दुनिया में बोली जाने वाली सबसे दूसरे नंबर की सबसे भाषा, सबसे ज़्यादा भाषा कौन सी है? दूसरे नंबर पे कौन सी भाषा सबसे ज़्यादा बोली जाती है पूरे वर्ल्ड में? मैड्रीन, मैड्रीन, स्पेनिश, अंग्रेजी और हिंदी। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर 104 का, दुनिया में सबसे ज्यादा कौन सी भाषा बोली जाती है? दूसरे नंबर पे स्पेनिश बोली जाती है, ऑप्शन नंबर बी स्पेनिश। ठीक है, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आगे देखिएगा क्वेश्चन नंबर 105, विकास के सिद्धांत किसके द्वारा प्रतिपादित किया गया था? Charles Darwin, Charles Dickens, Albert Einstein, Isaac Newton. तो इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, चार्ल्स डार्विन हो जाएगा। चलिए आगे देखिएगा, लाइट पेन का मतलब क्या होता है? तो लाइट पेन का मतलब क्या होता है? माइक्रो टिप पेन होता है, इनपुट डिवाइस होता है, pen to write in dark होता है, वेटलेस पेन होता है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, option number B, option number B हो जाएगा इस क्वेश्चन का सही आंसर, इनपुट डिवाइस। ठीक है, आगे देखिएगा, वर्तमान समय में भारत के मुख्य न्यायाधीश कौन है? तो लाइट पेन एक इनपुट डिवाइस है, ये आप लोगों को पता है कि, और कीबोर्ड, वेब कैमरा और जॉयस्टिक सब इनपुट डिवाइस होते हैं। ठीक है, भारत में वर्तमान मुख्य न्यायाधीश कौन है? तो अभी तो चेंज हुआ ना, 47 है, रंजन गोगोई के बाद मुझे याद नहीं आ रहा है कौन है। ठीक है, ये 2016 का क्वेश्चन है। अगर आप लोगों को पता होगा तो आप लोग कुछ भोपरे करके नाम है, टाइटल तो मुझे याद आ रहा है हल्का हल्का, आप लोग देख लीजिएगा। ठीक है, जब राम मंदिर का जो डिसीजन आया था उसमें जो छह लोगों का जो पैनल था उसमें वो भी शामिल थे। 47 नंबर के भारत के मुख्य न्यायाधीश बने हैं वो, शरद अरविंद भोपरे शायद नाम है। कमेंट करके बताइए कि, कि, कि मैंने सही बताया कि गलत बताया। ठीक है, तो फिलहाल इस क्वेश्चन को हटा देते हैं, हम अगले क्वेश्चन को देखते हैं। इनका जो वेतन होता है दो लाख अस्सी हजार प्रति माह होता है। ठीक है, और इनकी अधिकतम आयु होती है पैंसठ वर्ष, पैंसठ वर्ष तक ये मुख्य न्यायाधीश के पद पे बने रह सकते हैं। सर्वोच्च न्यायालय द्वारा नियुक्ति राष्ट्रपति के द्वारा होती है, राष्ट्रपति करते हैं, और न्यूनतम आयु की कोई सीमा नहीं है। ठीक है, तो ये भी आपसे पूछा जा सकता है। सर्वोच्च न्यायालय में एक मुख्य न्यायाधीश और तीस अन्य न्यायाधीश होते हैं। ठीक है, और जो राष्ट्रपति जब शपथ लेते हैं तो उनका जो शपथ है या फिर इस्तीफा है वो मुख्य न्यायाधीश जो होते हैं वही करवाते हैं। ठीक है ना, आगे देखिएगा, रियल, रियाल किस देश की मुद्रा है? तो चीन, क्यूबा, ब्राजील या फिर गाम्बिया। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या हो जाएगा? क्वेश्चन नंबर 108 का ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। रियाल जो है ना ब्राजील, ब्राजील की मुद्रा है। रियाल कुछ अन्य देशों की भी मुद्रा है, जैसे कि ईरान की है, कतर की है, ओमान की है, सऊदी अरब की है या फिर यमन की है। चीन की मुद्रा क्या है? युआन है। जाम्बिया की मुद्रा क्या है? दलासी है। और रियाल जो है ब्राजील की मुद्रा है। ब्राजील की राजधानी आप लोग कमेंट करके मुझे बताइएगा, शायद रियो है, ठीक है ना। आगे देखिएगा क्वेश्चन नंबर 109, इनमें से कौन से, कौन सा रासायनिक परिवर्तन एक उदाहरण है? सब्लिमेशन, क्रिस्टलाइजेशन, न्यूट्रो, न्यूट्रलाइजेशन और डिस्टिलेशन। सही आंसर मुझे बताइएगा क्वेश्चन नंबर 109 का। सही आंसर क्या हो जाएगा क्वेश्चन नंबर 109 का? ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, ठीक है ना। न्यूट्रलाइजेशन एक रासायनिक उदाहरण है, प्रोसेस का उदाहरण है। और कोई भी पदार्थ अपनी ठोस अवस्था से सीधे गैस में परिवर्तित हो जाती है, इस इस जो प्रोसेस को क्या बोला जाता है? सब्लिमेशन बोला जाता है। कोई भी मटेरियल क्या होता है ना, ठोस अवस्था से क्या होता है, गैसीय अवस्था में, मतलब लिक्विड में नहीं हुआ, सीधा गैस में बदल गया, तो इसको क्या बोलेंगे, इसको क्या बोलेंगे, सब्लिमेशन बोलेंगे, ठीक है। आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर 110, दादा साहब फाल्के अवार्ड 2018 तो मिला है अमिताभ बच्चन को, और यहाँ पूछा गया है कि 2016 प्रथम व्यक्ति कौन थे, स्टैटिक क्वेश्चन है। दादा साहब फाल्के अवार्ड से सम्मानित होने वाले प्रथम व्यक्ति का नाम आपसे पूछा है, जो कि फिल्मों में उत्कृष्ट प्रदर्शन करने के लिए दिया जाता है। पहला ऑप्शन है पृथ्वीराज कपूर, दूसरा ऑप्शन है लता मंगेशकर, तीसरा ऑप्शन है सत्यजीत रॉय और चौथा ऑप्शन है देविका रानी। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या हो जाएगा? देविका रानी हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। अब यहाँ देखिएगा दादा साहब फाल्के से प्रथम जो व्यक्ति से सम्मानित होने वाले वो देविका रानी थी। उन्नीस सौ उनहत्तर में इनको यह पुरस्कार मिला था। पृथ्वीराज कपूर को उन्नीस सौ इकहत्तर में मरनों के उपरांत मिला था और सत्यजीत रॉय को उन्नीस सौ चौरासी में मिला था। लता मंगेशकर को उन्नीस सौ नाइनटीन एटी नाइन में मिला था, नवासी में मिला था। दादा साहब फाल्के पुरस्कार फिल्म के क्षेत्र में अच्छे मतलब उत्कृष्ट योगदान के लिए दिया जाता है और 2015 में जितेंद्र को मिला था, 2018 में अमिताभ बच्चन को मिला था। आगे देखिएगा क्वेश्चन नंबर 111, किस अभयारण्य को पूर्व में भारतीय पक्षी अभयारण्य के रूप में जाना जाता था? समस समसपुर पक्षी अभयारण्य, मयानी पक्षी अभयारण्य, सलीम अली पक्षी अभयारण्य जो कि कश्मीर के साइड है, केवलादेव राष्ट्रीय उद्यान। तो सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, केवलादेव राष्ट्रीय उद्यान। ठीक है, किस अभयारण्य को पूर्व में भारत भरतपुर पक्षी अभयारण्य के नाम से जाना जाता है? केवलादेव राष्ट्रीय उद्यान को। ठीक है, अब देखते हैं कुछ स्टैटिक क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर 111 से रिलेटेड। समसपुर पक्षी अभ्यारण्य रायबरेली उत्तर प्रदेश के पास है। मयानी पक्षी अभ्यारण्य महाराष्ट्र के सतार के पास स्थित है। सलीम अली पक्षी अभ्यारण्य जम्मू कश्मीर में स्थित है। केवलादेव राष्ट्रीय उद्यान भारत के राजस्थान में स्थित है। विख्यात पक्षी अभ्यारण्य है। ज-, जाइलम, जाइलम पौधे को पानी और खनिज के परिवहन में सक्षम बनाता है। ठीक है, ये अगला क्वेश्चन गलती से मैंने बोल दिया यहाँ पे, देखिएगा। पौधे का कौन सा हिस्सा पानी और खनिज परिवहन को सक्षम बनाता है? तो जाइलम मैंने अभी तुरंत बताया। ठीक है, ऑप्शन नंबर सी होगा इस क्वेश्चन का सही आंसर। जाइलम पौधे की यांत्रिक दृढ़ता प्रदान करता है। पौधे की आयु की गणना जाइलम के, जाइलम ऊतक के वार्षिक वलय की गिनकर होता है, वलय की गिनती की जाती है। उसके बाद, उसके बाद देखिएगा पौधे की आयु के निर्धारण की इस विधि को क्या बोला जाता है? डेंड्रो, डेंड्रोक्रोनोलॉजी कहा जाता है। ठीक है, ये सब क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन नंबर 113, इनमें से कौन सा भारतीय गणितज्ञ है? तो भारतीय गणितज्ञ कौन हो जाएंगे? भास्कर। ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा इस क्वेश्चन का सही आंसर। चलिए आगे देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 113 तो हमने देख लिया, अब ये सभी क्वेश्चन खत्म हो गए। तो अब हम आ, अगले सेट में, अगर कोई आप लोग को डाउट होगा अभी तो आप लोग कमेंट करके बताइएगा। किसी भी टॉपिक पर वीडियो चाहिए होगा तो कमेंट करके मुझे बताइएगा। और वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो वीडियो को प्लीज़ लाइक करके चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिएगा। और कोशिश करूंगा कि मैं डेली इस वीडियो को आप लोगों को प्रोवाइड करवा दूं। कल मैं आप लोग को कोई वीडियो नहीं प्रोवाइड करा पाया था क्योंकि मुझे कुछ काम था। तो चलिए, कोई भी डाउट होगा तो आप लोग कमेंट कीजिएगा। वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो वीडियो को प्लीज़ लाइक करके चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिएगा। आशा, आशा करता हूँ कि आज के दिन आप लोगों का काफ़ी अच्छा रहा। अगले वीडियो में फिर से मिलते हैं। Thank you.